देश की सच्चाई, सच छुपने नहीं देंगे।
नमस्कार, मैं राहुल। डीसी कपिल की इस समय गिरफ्तारी हो चुकी है और थाने के बाहर हम सभी मौजूद हैं। तमाम उन लोगों से जानते हैं कि किन मुद्दों को लेकर ठेकेदारी हटाओ देश बचाओ का जो संचालन करते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं डीसी कपिल की आज सुबह सुबह उनके घर से गिरफ्तारी कर ली जाती है। उन मुद्दों को लेकर के तमाम यहाँ पर वकील मौजूद है और भी लोग हैं, उनसे हम बात करते हैं मामला क्या है। सर, आज डीसी कपिल की गिरफ्तारी हुई जिसको लेकर के आज आप लोग कालकाजी थाने पर मौजूद है, क्या मामला हुआ?
देखिए, ये पूरी तरह से इलीगल, पूरी तरह से इलीगल गिरफ्तारी है। डीसी कपिल साहब को 23 तारीख को एसीपी के यहाँ से नोटिस गया, नोटिस अंडर सेक्शन 107 और 111 सीआरपीसी के तहत गया और उसमें लिखा है कि आप इलीगल स्ट्राइक करा सकते हैं, आप शांति भंग कर सकते हैं, इस वजह से आपको नोटिस दिया जा रहा है, आप दस हजार का बॉन्ड भरें, ये नोटिस। और उसमें लिखा बाकायदा कि या तो आप स्वयं और या अपने एजेंट के माध्यम से एसीपी कोर्ट में 24 तारीख को 2 बजे पेश हों। रात को वो दे रहे हैं, रात को 8 बजे दे रहे हैं। कपिल साहब थे भी नहीं, आ, क्योंकि आंदोलन इधर जो दो तीन जगह चल रहे हैं, यूनिवर्सिटी में है और कड़कड़डूमा कोर्ट के पास, तो लगातार हम लोग उसी उसमें हैं। सो घर पे उन्हें वहाँ दे के गए ज़बरदस्ती। उसके बाद में कल जो हमने अपनी तरफ से जो हमारे साथी एडवोकेट हैं, एडवोकेट सुफियान, उनको भेजा वकालतनामा लेकर और ये रिक्वेस्ट के साथ में कि वकालतनामा देकर कपिल साहब की तरफ से, और कलंदरा जो है, जो हमारे खिलाफ वो उनको लगता है कि भाई जिस आधार पर वो कह रहे हैं कि शांति भंग हो सकती है, वो पेपर आप ले लें, किस आधार पे है। ये जाके एडवोकेट सुफियान वहां गए, 2 बजे पहुंच गए, एसीपी साहब का पता नहीं। फिर वो 4 बजे वहीं रहे, 4 बजे तक, 4 बजे फिर अंदर गए कोर्ट में, एसीपी साहब का पता नहीं। अहमद से पूछा, जो उनका जो अहमद है रीडर है, उससे पूछा तो पता लगी कि एसीपी साहब क्रिकेट मैच देख रहे हैं और जब वो खत्म हो जाएगा तब 5 बजे आएंगे। कोई बात नहीं, हमारे साथी एडवोकेट सुफियान वहां बैठे रहे। 5 बजे एसीपी साहब आए तो एडवोकेट सुफियान ने कहा कि मैं डीसी कपिल साहब के सा-, तरफ से आया हूं, ये मेरा वकालतनामा है, ये ले लीजिए, और इसके साथ जो कलंदरा है, जो पेपर्स हैं हमारे खिलाफ, उसकी कॉपी हमें दे दीजिए। वो कह रहा नहीं देता मैं, और नहीं लेता वकालतनामा आपका, ना मैं आपका वकालतनामा लूंगा और ना ही जो है आपको मैं पेपर दूंगा। वो कहाँ है, उसको लाओ, डीसी कपिल को लाओ। कि साहब आपके नोटिस में लिखा है कि या तो वो स्वयं हो या जो है अपने एजेंट के माध्यम से हो, तो मैं आया हूं, मेरा वकालतनामा ले लीजिए। कि नहीं लेता वकालतनामा, तू जाए मुझे फांसी पे चढ़ा दिया, जा नहीं लेता। बहुत रिक्वेस्ट करने के बावजूद भी ना तो वकालतनामा लिया, ना ही कोई पेपर्स हमें दिए।
उसके बाद में आठ, साढ़े आठ बजे या कितने बजे उनको हमारे जो साथी हैं, उनको तो उसके बाद भगा दिया और उसके बाद में आठ, साढ़े आठ बजे के लगभग जब भी है NBW non bailable warrant issue किए इलीगल पूरी तरह तरह से इलीगल। एसीपी एसीपी सतपाल तंवर है। मतलब कानून को उसने बिल्कुल अपनी रखल समझा हुआ है, जिस तरह से वो काम कर रहा है। सो उसने वारंट निकाले और सुबह सात बजे यहाँ से कालकाजी थाने से ASI Preetpal Singh police force लेके वहाँ पहुँच गए, उनको घर से अरेस्ट किया। और उसके बाद में हम लोग यहाँ पर हैं। और मतलब जो भी काम हो रहा है पूरी तरह से इलीगल। आप मुझे अरेस्ट करके लेके आओगे तो आप मुझे बताओगे नहीं? एएसआई प्रीतपाल से जब मैंने व्यक्तिगत रूप से मैंने फ़ोन पे बात करी, मैंने कहा कि वारंट जो है किसने भेजा है, क्या है वारंट की ऑर्डर की कॉपी तो दोगे? ऑर्डर की कॉपी एएसआई प्रीतपाल ने हमें नहीं दी और नहीं बताया क्या है। सिंपल इतना कहा कि एसीपी साहब के यहाँ से, यार तुम किसी को अरेस्ट कर रहे हो और कॉपी नहीं दोगे आप? मतलब किसी आदमी को उठा के ले जा रहे हो तो वारंट की वो नहीं दोगे ऑर्डर? किस कोर्ट का वारंट है?
जुर्म क्या है गिरफ्तारी?
कोई जुर्म नहीं है। जुर्म यही है कि वो आदमी शेड्यूल कास्ट है और सीना तान के लड़ता है और मजदूरों की लड़ाई लड़ा। ये बीएसईएस ऑफ़िस के सामने धरना होना है, जिसकी हमने पुलिस को इंफॉर्मेशन दे रखी बाकायदा। और आज धरना होना है, और धरना भी किस लिए होना है कि उन लोगों के साथ में अन्याय हो रहा, चार चार महीने से उनकी तनख्वाह नहीं दी जा रही। जो कॉन्ट्रैक्ट किया गया है, जो कॉन्ट्रैक्ट किया गया उसमें जितने भी एक आपको मिनिमम वेज देंगे, सारे इक्विपमेंट्स देंगे, कुछ कंपनी ने नहीं दिया तो कंपनी के खिलाफ धरने का हमने नोटिस दे रखा, वो धरना होना था और धरना शुरू हो चुका है। उसके उसमें उन्हें ज़बरदस्ती उठा के ले गए हैं।
धरना करना जुर्म है क्या भारत में?
बिल्कुल जुर्म नहीं है। भारत के जो संविधान है, अभी तक तो देश उसी से चल रहा है ना, तो भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 और 21 के तहत मुझे पूरा अधिकार है धरना करने का, प्रदर्शन करने का,
क्या
अपनी आवाज़
शांतिपूर्वक,
आपको ये
अपनी आवाज़ उठाने का।
शांतिपूर्वक तरीके।
बताया गया बताया गया कि किन किन धाराओं में इनको गिरफ़्तार किया गया?
अभी नहीं, सिंपल इतना ही है, यही बताया गया। हमने यही तो कहा कि हमें ऑर्डर की कॉपी दो, हमें कोई ऑर्डर की कॉपी नहीं है। तो हम यही मान के चलेंगे कि जो सेक्शन 107 और 111 का नोटिस दिया था, उसमें लिखा था कि आपके खिलाफ में सेक्शन 107 और सेक्शन 150 सीआरपीसी के तहत आपके खिलाफ जो प्रोसीडिंग्स जो स्टार्ट की जा रही है, और उसमें मतलब आप दे रहे हो कि या तो एजेंट को भेजो और या स्वयं हो, आप वकील को भेज रहे हैं, फिर भी उसके बावजूद नहीं कर रहे आप, आप वकील का अपमान कर रहे हैं।
उसका अपमान, वकील का अपमान कर रहे हैं।
सो मतलब इतनी वो हो रही है कि कानून से ऊपर समझ रहा है एसीपी अपने आप को।
डीसी कपिल को कहाँ रखा गया है?
हमें नहीं पता है डीसी कपिल साहब को कहाँ रखा है, लेकिन हमें जो पता था उसके हिसाब से ये बताया गया कि कालकाजी थाने लेके आए हैं और कालकाजी थाने लेकर आए, उसके बाद से उन्हें मेडिकल कराने के लिए ले गए एम्स, वहाँ से कहाँ लेके गए अभी तक हमें पता नहीं है कि कहाँ लेकर गए हैं।
कहाँ का हमारे हमें नहीं पता कुछ इस बारे में।
परिवार को ये जानने का अधिकार है या नहीं कि वो कहाँ है?
बिल्कुल परिवार को जानने का अधिकार है कि कहाँ है कहाँ नहीं है, ठीक है।
कुछ नहीं बता रहे हैं पुलिस वाले, हमने पूछा एस साहब से, उन्होंने बताया नहीं है। और एस साहब इस बात को सोच लें कि कानून से सर्वोपरि नहीं है, कानून सर्वोपरि है। और उन्होंने एक वकील का अपमान किया है। एक हमारा वकील एस साहब के बंगले में या प्राइवेट प्रॉपर्टी में नहीं गया है, कानून के तहत एक आवाज़ उठाने गया है, एक विक्टिम जो है उसकी आवाज़ उठाने गया है।
डीसी कपिल के द्वारा जैसे कार्यक्रम चलाया जाता है कि ठेकेदारी हटाओ, देश बचाओ प्रथा है, ग्यारह तारीख को आने वाले में एक बड़ा व्यापक प्रदर्शन होने वाला था अक्टूबर में, दिल्ली में घेराव करने की पूरी योजना थी। क्या ऐसा तो नहीं कि इन चीज़ों को लेकर सरकारें इतनी डर गई कि पहले ही गिरफ्तारी करके जो प्रेशर डाला जाता है, प्रेशर पॉलिटिक्स जिसको कहते हैं, वही खेलने के चक्कर में पड़ गई हो?
और मर गए प्रेशर डालने वाले, प्रेशर में आने वाले हम लोग नहीं हैं। संविधान ने हमें अधिकार दिया है, हम करेंगे, आंदोलन करेंगे, किसी का बाप भी नहीं रोक सकता।
आंदोलन आंदोलन नहीं रुकेगा ये।
आंदोलन नहीं रोक, ना ग्यारह तारीख का रुकेगा। और ग्यारह तारीख का जो आंदोलन है वो एमसीडी कर्मचारियों का है और वो जो सिविल सेंटर है उस पर होगा, जितने भी एमसीडी के कर्मचारी हैं, सफाई कर्मचारी हैं, और उसमें हम उसका जो कमिश्नर है उसका घेराव करेंगे और जो मेयर है उसका घेराव करेंगे। उसका इससे कोई लेना देना नहीं था। आंदोलन करना हमारा अधिकार है, कोई वो थोड़ी कर रहे हैं हम कोई जुर्म कर रहे हैं, कोई अपराध कर रहे हैं। और फिर हमने पुलिस को बाकायदा इंफॉर्मेशन दी है। हम इंफॉर्मेशन नहीं देते, गैर कानूनी तरीके से करते तो मान लेंगे आप, लेकिन एसीपी का जो रवैया है और जिस तरह की बात वकील को जिस तरह से बदतमीजी कर रहा है वकील के साथ में, और जिस तरह से अपने ही भेजे नोटिस में लिखे हुए शब्दों को मानने को तैयार नहीं है, तो वो तो ये समझ रहा है ना कि कानून से ऊपर है। तो इसीलिए ये सारी चीज, और आपके माध्यम से मैं जितने भी सारे साथी हैं, चाहे वो डीसीसी के कर्मचारी हों और चाहे वो एमसीडी के सफाई कर्मचारी हों, चाहे वो जो आपने बिजली डिपार्टमेंट के जितने भी साथी हैं और चाहे डिस्पेंसरी के जितने साथी हैं, सब साथियों से और दलित समाज के जितने भी साथी हैं, मैं भानु प्रताप सिंह बोल रहा हूं, इस बात को समझ रहे हैं। अगर मैं यहाँ थाने पर खड़ा हूं तो किसी वजह से खड़ा हूं, और डीसी कपिल लगातार सबकी लड़ाई लड़ते रहे हैं। जितने भी साथी हैं यहाँ पहुंचे कालकाजी थाने, जब तक एसीपी अपना जो नोटिस है उसको वापस नहीं लेगा और कपिल साहब को छोड़ेगा नहीं, हम किसी भी हालत में यहाँ से हिलने वाला नहीं है। मेरा सबसे निवेदन है, सब साथी इस बात को सुनने हैं, पहुंचे। ये
तो ये देखिए कालकाजी थाने से तमाम ये चेहरे थे, अपनी मांगे थी डीसी कपिल को रिहाई को लेकर के किस तरीके से लगातार यहाँ पर प्रदर्शन चल रहा है। तमाम संगठनों से भी अनुरोध किया गया कि आए डीसी कपिल, जिस तरीके से हमेशा कहा जाता है कि गरीबों की और उन मजदूरों की आवाज़ उठाते हैं, पूरे देश में अपनी एक अलग ही मुहिम चलाते हैं कि ठेकेदारी हटाओ प्रथा को लेकर के जिस तरीके से लगातार वो आगे बढ़ रहे हैं। ग्यारह तारीख को आने वाले दिल्ली में एक बड़ा आंदोलन था, हालांकि इस आंदोलन के लिए भी प्रशासन को तमाम लेटर दिए जा चुके थे, उसके बावजूद भी सुबह सुबह उनकी गिरफ्तारी होती है। तमाम चीज़ों को लेकर के एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है। कहते हैं कि देश में संविधान से सिस्टमें चलती है, तो संवैधानिक रूप से प्रदर्शन करना भी मौलिक अधिकार होता है, क्या उन मौलिक अधिकारों का भी हनन हो रहा है? तमाम चीज़ों पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर व्यक्त करिएगा। इन जगहों से हम बने हुए हैं। कब डीसी कपिल की कब यहाँ से रिहाई होती है, हालांकि अभी तक कोई जानकारी भी नहीं है कि कालका जी के इस थाने में भी उनकी मौजूदगी नहीं है, मेडिकल के लिए ले जाया गया, लेकिन फिर भी अभी परिवार को भी जानकारी नहीं दी गई है कि इस समय उनकी मौजूदगी कहाँ है। अगली खबरों तक बने रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।